नमस्कार मैं हूँ प्रवीन और आप देख रहे हैं निउस क्लिक का डेर रंडप शो आईए नज़र डालते हैं आज की मुखी सुर्खियों पर एक दिसम्बर को हैदराबाद में होने जारे अस्थानी चुनाओं में महामारी बार प्रबंदन है एहम मुद्दे सरकारी आवास खाली करने का फर्मान मिलने पर कलाकार सकते में कोरोना अपडेट देश में फिर बढ़े केस पिछले 24 घंटों में सामने आये 45,576 नए मामले हमारी चौती और आखरी कबर COVID-19 से हर्ड इम्मिनिटी या टीका करण का क्या होगा विकल्ट तेलंगाना राज निर्वाचन आयोग ने मंगलवार यानी की 17 नवंबर के दिन व्रियद हैदराबाद नगर निगम के लिए चुनाव कायकरम की अधिसूचना जारी कर दी है जिसमें मद्दान की तीती 1 दिसंबर और चुनाव परिडाम 4 दिसंबर के दिन घोशित कर दिये जाएंगे अब जबकि चुनावी प्रक्रिया के लिए मात्र 2 सब्ता का ही समय बचा हुआ है ऐसे में तमाम राजनितिक दल राजी की राज़धानी में अपनी चुनावी ताकत को साबित करने के लिए कमर कस रहे है राजी निर्वाचन आयूत सी पार्थ सार्थी ने इस विशय में अधिसूचना जारी करते वे कहा है कि नए जीएच एमसी अधिनियम के अनुसार राजी सरकार के साथ परामर्ष के बाद जाकर इस चुनावी कायकरम को जारी किया गया है पर वेक्षकों का अनुमान है कि इन चुनाव में मुख्यों मुद्ध के तौर पर निरंतर जारी करोना वायस महामारी से निपटने में सरकार के प्रदर्शन जीएच एमसी में विकास कायकरों में मौजूदा सभासदों की भूमी का गरीब वर्गों के लिए पानी और समुचीद आवासी सुविदाओं जैसे अन्यमुद्धे होने जा रहे हैं इन चुनाओं में कुल 74,4770 मद्धाता भाग लेने जा रहे हैं जिनमें 38,56,770 पूरुष, 35,46,847 महिलाए एवं 699 ट्रांसजेंडर स्ट्रेडियों से होंगे जीएच एमसी में यह मद्धान इसके 24 विधानसभा छेतरों के कुल 150 वाडो यह प्रकरण्डों में होने जा रहे हैं पदमिस्री से सम्मानित भारती शिवाजी सहित कई प्रतिष्टित कलाकारों को सरकार ने दिल्लीव से अवंटी सरकारी मकान खाली करने का नोटिस भेजा है ऐसे में कलाकारों ने सोंवार को कहा कि सरकार के इस रवईये से वे प्रताडित, अपमानित और दुखी महसूस कर रहे हैं आवासन एवं शहरी कार मंत्राले ने इस साल अक्टूबर में कलाकारों नर्तक को संगीत कारों सहीत कुल 27 प्रतिष्ठित कलाकारों को नोटिस जारी कर उन्हें देल्ली में आवंटी सरकारी आवास 31 दिसंबर तक खाली करने को कहा था साधी कहा था कि ऐसा नहीं करने पर सारवजनिक परिसर कानून के तहट सारे आवासों को खाली कराने की प्रक्रिया शुड़ू कर दी जाएगी जिन अन्य कलाकारों को आवास खाली करने का नोटिस दिया गया है उनमें जतिन दास, पंडित भजन सपोरी, पंडित बिर्जु महराज, रीता गाउंगली और उस्ताद एफ वसिफुदिन डागर शामिल है मोहिनी अटम नित्यांगना भारती शिवा जी का कहना है कि वह सक्ते में है और उन्होंने अभी तक तै नहीं किया कि क्या करना है एशिन विलेज में आवंटित आवास में रह रही शिवा जी का कहना है कि यह प्रताणना है, मेरे पास कोई और जमीन या संस्तान नहीं है कठिन परिश्रम करने कलाकारों को सरकार कम से कम आवास देने का काम तो करी सकती है कई कलाकारों ने अपने वर्तमान आवासी सिति को अवयद बताय जाने पर अपत्ती जताई है केंद्री स्वास्त मंत्राले द्वारा आज गुरुवार यानि 19 नौंब को जारी आगड़े के अनसार देश में पिछले 24 गंदों में करोना के 45,576 नए मामले सामने आए हैं इसके अलावा करोना से एक दिन में 585 मरीजों की मौत हुई है साथी इसी बीच देश भर में करोना से पिडित 48,493 मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में से 3,500 मामले कम हुए हैं देश भर में अब करोना के मामलों की संक्या बढ़कर 89,58,583 हो गई है जिन में से अब तक 1,51,578 मरीजों की मौत हो चुकी है स्वास्थ मंत्राले की ताजा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में आज 0,0,0% की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट बढ़कर 93,0,58% हो गया है यानि अब तक कुल मरीजों में से 83,83,602 मरीजों को ठीक किया जा चुका है देश में अब कुल एक्टी मामलों की संक्या घटकर 4,09,04% यानि 4,43,303 हो गई है ICMR दोरा जारी आगडों के अनुसार अब तक 12,85,08,389 सेंपल की जाच की गई है जिन में से 10,28,203 सेंपल की जाच बीते 24 घंटों में हुई है आईए अब बढ़ते हैं हमाई चौती और आगरी COVID-19 वैक्सिन से जूड़ी खबर पर मोडर्ना ने सोमवर को कहा कि राश्ट्री स्वास संतान द्वारा COVID-19 के खिलाफ टीके के तीसरे चरड़ के अध्यन के लिए नियुक्त स्वतंत डेटा सुरच्छा निगरानी बोड यानि कि DSMB ने टीके को 94.5 प्रतिशत प्रभावित पाया है डॉक्टर सत्यजीत रत हर्ड इमिनिटी और टीके के इस विकास के बारे में क्या कह रहे हैं? आईए सुनते हैं ये नतीजे काफी अच्छे हैं जैसे आप कह रही है कि 90 पीसिदी से ज्यादा अगर असरदार निकला टीका तो बहुत ही अच्छी बात है अच्छा इसमें हमने कुछ बाते ध्यान में रखनी चाहिए जिनका जिकर हमने पहले भी किया है जब हम टीकों की जांचों के बारे में बात कर रहे थे एक तो ये है कि टीके दिये हुए और टीके ना दिये हुए या तो भरामक टीके मतलब प्लसीबो दिये हुए गुटों में कितनी बीमारियां होती है इसकी गिंती हो रही है और जो पहली एक तकरीबल नबे सौ बीमारियां आई हैं BioNTech Pfizer के गुट में मैं उस वेक्सीन को Pfizer vaccine candidate नहीं कहता क्योंकि उसकी जो तकनीकी विकसन है वो फाइजर ने नहीं किया, फाइजर में ने सिर्फ खरीदा है, बिल्कुल छोटी कंपणी ने, जर्मनी स्थित कंपणी ने, जो जर्मनी स्थित तुर्की वेग्यानिकों ने शुरू करी हुई है, यह भी सही है, तो हमने विज्ञान और प्रोध्योदिक जी की कि एक सांच ही बैश्विक्ता नजर अंदाज नहीं करनी चाहिए, तो लेकिन ठीक है, बायोंटेक फाइजर के हैं, बायोंटेक फाइजर ने पहले 100 बीमारियां गिनी, उन 100 में 90 फीसदी बीमारियां एक गुट में हैं, अब याद रखिएगा कि उन्हें यह नहीं मालूम कि कौन सा ग बी वेक्सिन केंडिड़ेट है, यह हमें वैसे तो नहीं मालूम कागज पे नहीं मालूम लेकिन अगर 90 और 10 का या 85 और 8 का फर्क पड़े तो जाहिर है कि जो फाइजर ने प्रेस रिलीस किया, बायोंटेक ने नहीं किया, फाइजर ने प्रेस रिलीस और जिसके जरिये उन तीका कामियाब हो रहा है, मोडरना का बिलकुल वही हाल है, आंकडे उतने ही हाला कि उससे भी कम हैं, लेकिन उतने ही आशादाई हैं, लेकिन परेशानी यह हैं कि इस तरीके से इन आंकडों को अगर हम दिन-बदन देखने लगें, तो बड़ी चिंता आगे आती है, चिंता यह है कि एक और से कंपनियां कह रही हैं, अंतोनी फाउची साहब कह रही हैं कि वाह वाह यह तो बड़े अच्छे आकडे हैं और टीके असरदार हैं, कामियाबी नजदीक हैं, तो एक जन सामान्यों का दबाव बढ़ने लगेगा, कि भया टीका तो काम करता है, फि बस टीके को मान्यता दे दो, और टीके बाजार में आएं, टीके स्वास्त केंदरों तक पहुंचें, सब को मिले, सब का कल्यान हो, और चंद महीनों में ही हो, और सार्स को दो और कोविद उनिसको अपन भूल जाएं, इसमें अच्छन यह है, कि यह बड़े प्राथमिक आक आकड़े हैं, दोनों कमपनियों ने एक और से इसको बतोर इश्तिहार के सामने रखा है, लेकिन यह कहके सामने रखा है, कि भाया यह राथमिक आकड़े हैं, आगे चल के और देखना है, लेकिन यह जानते हुए सामने रखा है, कि अगर आशादाई आकड़े हैं, तो CDSCO पर जो regulatory authorities हैं, उन पर दबाव काफी बढ़ना है, कि भाया आप अब देर क्यों हो रही है, अप्रूवल ले दो. सत्री दो चीज है, एक तो है कि उन्होंने दोनों ने emergency use की लिए application डाल दी है, कि अभी emergency use के लिए इस्तबाल करने के लिए ये allow किया जाए, जो कि एक हिसाब से कम से कम पहला शारी के health workers बगारा, जो essential services health system में है, उनको शाइद दी जाएगा, तो एक तो emergency use के application डाल चुकी है, दूसरी बात ये है कि उसमे stock price पर उच्छाल सिर्प नितना ही नहीं आया, डाउ जो जो की गिर रहा था उसमें भी उच्छागा लिया, तो इसके immediate impact जो भी हो, ये जो stock holders है इन कमपनियों में, खास तौर से इनकी जो leadership है, उनको stock options मिलती है, उन्होंने stock options भी इस्तमाल करके stock बेचना भी शुलू कर दिया, तो इसलिए जब इन चीजों की आती है, कि इसके organic distillation क्या हो, उसकी regulatory विचार क्या हो, ये अलग चीज है, और इस तरह के खबरों पे आधारित अगर चीजे चलती रही, तो और एक खत्रा है, खास्तोर से vaccine लेके और खास्तोर से अमरीका में, कि वहाँ vaccine विरोधी एक बहुत चार ग्रूप जो काफी इस पे पहल कदीमी करके बहुत बड़ा campaign कर रहे हैं, फेस्बुक में बड़े groups इस तरह के create किये हैं, लाकि false news कहके उनको रोग दिया है फेस्बुक ने, तो एक anti-vaxxer campaign वहाँ पे बरकरार है, अगर इस पे कुछ गलत चीजे निकलता है, कि long term ill effect जो आते हैं, तो इसकी तो अगर इस्तमाल करना शुरू करने बड़े पैमानी पे पुरा anti-reaction भी पैल चाथा, तो बिल्कुल सही कहा है, मैं इतना बढ़कर कहूंगा, कि ये जो चित्र हमारे सामने आ रहा है, ये बिल्कुल बुनियादी पुंजीवादी चित्र है, पुंजी पुंजीवाद एक ओर से आशा दिखाता है, और उस आशा के आधार पर मुनाफिक होरी करता है, आज के डेली रॉंड़ पे बस इतना ही, नियूस क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साती देश और दुनिया की अन्न खबरों के लिए हमारी हिंदी और इ पर हमें फॉलो करें, नियूस क्लिक देखने के लिए शुक्रिया